नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel dreamcity tutor. तो DreamCT tutor में आपका स्वागत है। तो आज की जो हमारी टॉपिक है वो अगेन LABUBU के ऊपर में ही है। मैं इसलिए बना रहा हूँ because of कि मेरे स्टूडेंट ये बोलते हैं कि सर बिना Blender के हम लोग कैसे बना सकते हैं LABUBU के एडवर्टीज़मेंट after effects में, राइट? Because आपको पता ही होगा कि आजकल जो सेलिब्रिटीज़ हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो, तो आजकल के जो सेलिब्रिटीज़ हैं वो लोग भी बहुत प्रमोट कर रहे हैं LABUBU को एंड then अपने हैंडबैग्स में लेकर घूम रहे हैं। तो LABUBU के बहुत डिमांड है, ये पहले से भी थे लेकिन आजकल कुछ ज़्यादा है, इंडिया में भी आजकल कुछ ज़्यादा है इसके हाइप क्रिएट हुए हुए हैं। ओके, तो आज जो मैं बताने वाला हूँ वो सिंपल है कि after effects में सिर्फ और सिर्फ after effects में आप किस तरह से LABUBU के एडवर्टीज़मेंट बना सकते हो, वो भी बिना किसी थर्ड पार्टी PLUGINS के एंड then बिना Blender के। तो बहुत ईजी है, मैंने पहले भी इस तरह की वीडियोस बना रखे हैं। तो चलिए सीधा चलते हैं एंड then देखते हैं कि किस तरह से हम लोग LABUBU के एडवर्टीज़मेंट या CGI बना सकते हैं after effects में। ओके, तो सबसे फर्स्ट आपको वीडियो फुटेज ले लेना है एंड then उसको ट्रैक में आप ले लो, तो आपको सीधा ट्रैक कैमरा कर लेना है, राइट, कुछ इस तरह से। तो मैंने क्या किया, सिंपल सा इसको ट्रैकिंग में डाल दिया है। ओके, एंड then थोड़ी देर आपको वेट करने पड़ेंगे ट्रैकिंग के लिए, राइट। ओके, तो हमारी ट्रैकिंग हो चुकी है कि आप देख सकते हो कि हमारी ट्रैकिंग कंप्लीट हो चुकी है। मैं क्या करूँगा, मिनिमम थ्री ट्रैकिंग पॉइंट्स में सेलेक्ट कर लेता हूँ कुछ इस तरह से। ओके, एंड then मैं क्या करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ and then first set ground कर लेता हूँ इसको। फिर से मैं जाके क्रिएट सॉलिड एंड कैमरा ले लेता हूँ, राइट। तो इस तरह से मैंने दोनों ही चीज़ अप्लाई कर दी है यहाँ पे। एंड then आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ पे प्लेन आ चुका है। थोड़े से आप स्क्रॉल करो तो आपको दिख जाएंगे, यस, तो यहाँ पे मेरे आ चुके हैं। एंड then मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा रोटेशन आपको अप्लाई करना होगा because of कि आपको ये जो रोड है उसके पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग मुझे उसको सेट करना है। तो मैं थोड़ा सा रोटेशन वगैरह कर ले रहा हूँ यहाँ पे एंड then adjust करने के लिए कर ले रहा हूँ कि प्रॉपर काइंड ऑफ मेरा एडजस्टमेंट हो जाए यहाँ पे। ओके, तो मेरा यहाँ पे एडजस्टमेंट हो चुका है, जैसे आप देख सकते हो कि मैंने प्रॉपर वे में मैंने एडजस्ट कर लिया है। एंड then आप ओपन कर लो यहाँ पे स्केच फैब। ओके, तो मैं स्केच फैब ज़्यादा प्रेफर करता हूँ कि अगर आपको कोई भी चीज़ अप्लाई करने हैं या फिर ऐड करने हैं अपने after effects में तो, तो मैं स्केच फैब में जाता हूँ एंड then यहाँ पे LABUBU को मैं यहाँ पे फिर से लेके आ जाता हूँ, राइट। तो सिंपल सा चले जाओ एंड then यहाँ पे वैसे वीडियो ले लेना जिसमें आपको एनिमेशन हो। तो मैं डाउनलोड में भी जाता हूँ, डाउनलोडेबल एंड then animated ले लेता हूँ। तो ज़्यादा तो यहाँ ऑप्शन नहीं है, आपको एक सेलेक्ट कर लो यहाँ पे। तो मैंने मॉन्स्टर वाले स्टाइल में ले लिया, ग्रीन एंड ब्लैक अच्छे लग रहे हैं तो मैंने ले लिए। थोड़ा सा आप स्क्रॉल करो इसको एंड then यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन को क्लिक कर लेना। फाइन एंड then download में आप एक काम ज़रूर कर लेना, जब भी आप डाउनलोड कर रहे हो ना तो यहाँ पे जीएलबी फाइल फॉर्मेट ले लेना, वो भी फोर के वाले, तो थोड़ा से अच्छे आउटपुट आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। तो मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है, फाइन एंड then close कर लिया। और एक काम कर लेना आप, जब आप LABUBU को आपने डाउनलोड किया ना तो उसके बॉक्स को भी आप डाउनलोड कर लो, राइट। तो बॉक्स भी आपको कहीं ना कहीं यूज़ में आ जाएंगे, मैं हमेशा ले लेता हूँ बॉक्स को भी, तो आप उसको भी ले लेना G L B file format, right. तो वो भी मैं ले लेता हूँ, यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ जी एल बी को। तो दोनों फाइल मेरे पास आ चुके हैं, मैंने डाउनलोड कर रखा है। एंड then यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया अपने LABUBU वाले को, मॉडल को, and then drag and drop किया। सबसे फर्स्ट आपको तो यहाँ पे मेक कॉम साइज़ कर लेना, because आपकी आपको फिट भी करने हैं, राइट। यहाँ पे आ चुके हैं। एंड then second thing कि आप एडवांस में जाओ एंड then यहाँ पे रेंडर ऑप्शन में जा करना आप फिट टू सीन कर लेना, राइट। अब इसमें होगा क्या कि जब भी आप इस पर अप्लाई करोगे लाइट तो ऑटोमेटिकली शेडो वगैरह भी क्रिएट हो जाएंगे। तो फाइन, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ले रखे हैं। अब इसको क्या करो आप कि दो व्यूज़ में क्लिक कर देना, टू व्यूज़ ले लिया because of कि एक में मैं देखूंगा एंड then second में मैं एडजस्ट कर ले रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे लेफ़्ट को ले लिया है एंड then left में आप देख सकते हो कि यहाँ पे जब मैंने लेफ़्ट लिया है, ओके, उसके बाद आप टॉप में चले जाना। टॉप से फर्स्ट मैं एडजस्ट कर लेता हूँ कि मुझे एक्चुअली चाहिए कहाँ पे। तो आप देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे आ चुका है, लेकिन साइज़ बहुत बड़ी है। तो मैं क्या करता हूँ, थोड़े से साइज़ को एडजस्ट कर ले रहा हूँ, थोड़े से ऐसे जो मुझे चाहिए, थोड़े से साइज़ को एडजस्ट कर लिया मैंने। एंड then position को थोड़ा एडजस्ट कर लो कि कहाँ आपको चाहिए होगा। तो मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर पा रहा हूँ, जहाँ पे भी मुझे चाहिए मैं वहाँ पे लेके आ जा रहा हूँ। फाइन, तो इस तरह से मैं लेके आ गया अपने LABUBU को जहाँ पे मुझे चाहिए थे। एंड then फिर से लेफ्ट में जाकर आप देख लो कि इसके रोटेशन प्रॉपर है कि नहीं। देखो ये बॉक्स मोड में आ रहे हैं तो बॉक्स को थोड़ा सा आपको रोटेट करने पड़ेंगे, राइट। यस, थोड़ा सा टिल्टेड स्टाइल में रखो, लेकिन यहाँ पे वो स्ट्रेट ही हो जाएंगे। तो मैं थोड़ा सा ना उसको टिल्टेड स्टाइल में रख रहा हूँ। यस, ये देखो, because of कि मेरा प्लेन भी उसी के अकॉर्डिंग है। तो मेरे यहाँ पे आ चुके हैं LABUBU, राइट। अब आपको करना है क्या, देखो LABUBU में जब भी आप यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे आपको जाना है एंड then आपको यहाँ पे लाइट ले लेना है। लाइट हमेशा आप देखो बहुत सारे लाइट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे, लेकिन इस आपको लेना है environment light and then make sure कि cast shadow should be on, okay. And then यहाँ पे आप चले जाना एनवायरनमेंट में, तो यहाँ पे मेरे आ चुके हैं। अभी हमारा शेडो भी आ चुका है, जैसे आप देख सकते हो। तो शेडो हमारे आ चुके हैं। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जैसे वन व्यू में चले जाओ एंड then one view में जाकर मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये मेरे कुछ इस तरह से आ चुके हैं। और भी एक चीज़ है कि आप जब LABUBU को यहाँ पे क्लिक करोगे ना, अब देखो यहाँ पे LABUBU में कोई एनिमेशन नहीं है, जबकि मैंने दिखाया था वहाँ पे एनिमेशन थे। तो आपको क्या करना है, एनिमेशन ऑप्शन में चले जाना है एंड then यहाँ पे आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमेशन मिल जाएंगे। सी, अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो ये हमारा वॉक साइकिल है, बट बहुत थोड़े से टाइम के लिए, ड्यूरेशन ओनली वन सेकेंड, उसके बाद वो ख़त्म हो जा रहा है, तो मुझे ये नहीं चाहिए होंगे। दूसरा भी आप चेक कर सकते हो और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बहुत सारे आपको यहाँ पे एनिमेशन मिल रहे हैं, तो जैसा चाहिए होगा वैसा आप ले सकते हो यहाँ पे।
राइट। तो बने बनाए एनिमेशन है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सीधा चला जाता हूँ, यहाँ पे डांस वाला ही ले लेता हूँ because of कि उसके ड्यूरेशन थर्टीन सेकेंड है, तो मैंने ले लिया उसे। तो सिंपल सा यहाँ पे ले लेना थर्टीन सेकेंड का एंड then play करके देखो, ये देखो हमारे डांस स्टार्ट हो गए LABUBU के। तो आप इस तरह से ले सकते हो बहुत ईजी वे में, फाइन। कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे ले रखे हैं LABUBU के एनिमेशन और मॉडल थ्री डी। ओके, नेक्स्ट मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं बॉक्स को इंपोर्ट करूँ, तो मैं यहाँ पे simple just drag and drop कर देता हूँ। जो मैंने बॉक्स वहाँ पे ले रखे थे LABUBU वाले, वो मेरे यहाँ पे आ चुके हैं उसके बॉक्स, राइट। यहाँ पे आपको एडजस्ट करने पड़ेंगे थोड़े से। तो मैं साइज़ भी बहुत बड़े हैं हमारे जो LABUBU के जो बॉक्स हैं उसके प्रोडक्ट के जो बॉक्स हैं वो बहुत बड़े हैं। तो पहले तो आप यहाँ पे टू व्यूज़ में चले जाओ एंड then adjust कर लो। देखो मैं यहाँ पे एडजस्ट कर ले रहा हूँ, फिर सीधा सिलेक्ट करो एंड then scale कर दो, राइट। तो मैं यहाँ पे स्केल कर देता हूँ, यहाँ पे जितना आपको चाहिए होगा उतना स्केल कर दो एंड then आप उसी ग्रिड के ऊपर मैं सेट कर लेना। ग्रिड इन द सेंस कि वो जो प्लेन है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस चीज़ को यहाँ पे लेके आ जा रहा हूँ, सी। एंड then थोड़ा सा आप रोटेट कर लो एंड then यहाँ पे आप अरेंज कर लो जैसा आपको चाहिए होगा। तो I think मेरा यहाँ पे आ चुका है, बट आप लेफ्ट में आई मीन टॉप में जाके देखो कि इसके पोजीशन गलत है, आपको लेके आने हैं प्लेन के ऊपर में, जो ब्लू वाले प्लेन है वहाँ पे आपको एडजस्ट कर लेना है इसे। सी, जैसे कि मैंने यहाँ पे एडजस्ट कर रखा है। अब इसकी भी साइज़ आपको थोड़े से छोटे करने पड़ेंगे, तो मैं क्या करता हूँ फर्स्ट थोड़ा सा स्केल, ये तो मेरे LABUBU के स्केल हो गए हैं, बट मुझे चाहिए बॉक्स के, तो मैं बॉक्स को थोड़ा सा स्केल कर दे रहा हूँ एंड then adjust कर दे रहा हूँ अपने सरफेस पे जहाँ पे मुझे चाहिए होगा, फाइन। तो ये मैंने ले लिया। थोड़ा आप रोटेट कर लो अकॉर्डिंग टू आपको टूवर्ड्स अपने तरफ जो है वहाँ पे आप कर लो एंड then थोड़ा सा रोटेशन आपको करने पड़ेंगे because of कि आपको यहाँ पे फिट करने हैं, राइट। तो मैं क्या करता हूँ थोड़ा सा रोटेट करके यहाँ पे फिट कर देता हूँ, फाइन। सी थोड़े से यहाँ पे एंड then adjust कर लो जैसा आपको चाहिए होगा वैसे आप एडजस्ट कर लेना। एंड then अभी यहाँ पे आ चुका है हमारा बॉक्स भी एंड then LABUBU भी। अब वन व्यू में जाओ एंड then आप देख सकते हो यहाँ पे, राइट। थोड़ा सा मैं ड्रैग कर लेता हूँ, एडजस्ट कर लेता हूँ, I mean जहाँ पे मुझे चाहिए होगा। एंड then box को भी थोड़ा सा एडजस्ट कर लो जहाँ पे आपको चाहिए वहाँ पे मैं रख लेता हूँ कुछ ऐसा, फाइन फाइन। तो ऐसे मैंने रख लिए। एंड then थोड़ा सा बड़ा कर लो अपने जो प्लेन लिया हुआ है ना, because आपकी शेडो भी आपको जाने हैं पीछे की तरफ एंड then उसके हिसाब से मैं यहाँ पे बड़े छोटे कर ले रहा हूँ, फाइन। एंड then अभी मुझे क्या करना है, सिर्फ शेडो कैचर लेना है। इसका मतलब आपको इसको शेडो है उसको ओनली में कन्वर्ट कर दो, तो आपको क्या आ जाएगा वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको शेडो कैचर आएंगे, मीन्स कैच करेगा शेडो, प्लस आपको सरफेस नहीं दिखने वाले हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे ले लिया है, आप देख सकते हो कुछ यहाँ पे आ चुके हैं ऐसा जैसा मुझे चाहिए था मिल गया है। एंड then आप देख सकते हो, बट एक प्रॉब्लम है यहाँ पे कि आप थोड़ा सा हाई रेजोल्यूशन करके देख लेना कि प्रॉपर वे में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट कर रखा है मैंने कुछ इस तरह से। बट प्रॉब्लम क्या है ना कि आप देखो बॉक्स के अंदर से कोई कैरेक्टर निकल के आ रहा है। मैं चाहता हूँ थोड़ा सा उसको एडजस्ट करूँ अपने हिसाब से, तो मैं थोड़ा सा फॉरवर्ड डायरेक्शन में कर लेता हूँ, थोड़ा सा आगे कर लेता हूँ एंड then उसको एडजस्ट कर लेता हूँ। बट देख लेना आप थोड़े से अच्छे से कि ये प्रॉपर वे में हो रहा है या नहीं हो रहा है, राइट। तो थोड़े से मैं एडजस्ट कर लेता हूँ इसे भी, LABUBU को भी थोड़ा सा मैं आगे की तरफ ले लेता हूँ बिकॉज ऑफ कि मुझे इसके आसपास ही रखने हैं, बॉक्स के आसपास ही रखने हैं, कुछ इस तरह से। ओके, तो कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे रख लिए हैं। थोड़ा सा अच्छे से आप एडजस्ट कर लो, जैसा भी आपको चाहिए होगा वैसा आप एडजस्ट कर लो यहाँ पे। फाइन, जैसे मैंने यहाँ पे कर रखे हैं। लेग का पोजीशन थोड़ा ठीक नहीं है, आई थिंक थोड़े ऊपर नीचे हो, हो गए हैं, तो उसको मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ एडजस्ट करके कि कहाँ पे हमारा बॉक्स है। तो मैं थोड़े से उसको ऊपर उठा देता हूँ क्योंकि शेडो मेरे थोड़े से दूर बन रहे हैं, तो थोड़ा एडजस्ट करने के लिए आपको थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। यहाँ पे अप एंड डाउन करके थोड़ा एडजस्ट कर लो। आइए बहुत नीचे जा रहे हैं थोड़ा सा, हाँ शेडो के जस्ट पास में लेके आने हैं। फाइन, टॉप से भी आप जाके देख सकते हो कि अरेंजमेंट मेरा ठीक है। यहाँ पे थोड़े से आप क्लोज कर सकते हो या थोड़ा दूर कर सकते हो, जहाँ पे भी आपको एडजस्ट करना है आप थोड़े से इसको एडजस्ट कर लो। तो यहाँ पे मेरे हो चुके हैं कुछ इस तरह से मैंने बना रखे हैं। आपको मैं दिखा देता हूँ प्ले करके कि ये हमारा किस तरह का एनिमेशन है। फाइन, सी, तो कुछ इस तरह से हमारा एनिमेशन हो रहे हैं। एंड देन यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी फोटोग्राफी भी चल रही है गर्ल्स के, एंड देन पीछे से हमारा कैरेक्टर भी आ रहा है, राइट। थोड़ा सा शेडो डाउन कर दो बिकॉज ऑफ कि आपको इन्वायरमेंट में जो भी लोग हैं उसके शेडो बहुत लाइट आ रहे हैं। तो मैं क्या करता हूँ, शेडो के जो डार्कनेस है उसको मैंने बहुत ही कम रखा हुआ है, कुछ ऐसा कि वो थोड़ा सा मर्ज हो जाए हमारे आसपास के जो माहौल है, जो इन्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग वो प्रॉपर सेट हो जाए। तो ये हमारा सेट हो गया जैसा भी मुझे चाहिए। थोड़े बहुत आपको जो रोटेशन चाहिए होगा, देखो मैं यहाँ पे एच डी आर अप्लाई नहीं कर रहा हूँ बिकॉज ऑफ कि मुझे ज़्यादा शाइनिंग नहीं चाहिए इसके ऊपर में, तो मैंने एच डी आर नहीं लिया है। इसके लिए मैंने सिर्फ एक्स रोटेशन, लाइट के X rotation and then Y rotation को ही मैं सिर्फ एडजस्ट कर रहा हूँ यहाँ पे। Fine, because of shadow. Okay, अगर आपको रिफ्लेक्शन कराने हैं, कोई मेटलिक चीज़ है, देन आप ले सकते हो यहाँ पे H D R image. Otherwise मैं एच डी आर ले नहीं रहा हूँ बिकॉज ये ठीक है हमारे एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग जो भी आपको चाहिए होगा वो परफेक्ट है। तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे कुछ इस तरह से एनिमेशन बना लिए हैं जैसा मुझे चाहिए। आई होप कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी और आपने बहुत ही ईजी तरीके से इसको समझा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग आफ्टर इफेक्ट्स के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।